आज हम लोग अनुपात और समानुपात के पार्ट फाइव जो है वो करने जा रहे हैं। यहाँ पे देखिए, ये जो सवाल जो है ये आप लोग के किताब में पेज नंबर नाइन्टी फाइव का सिक्सटी टू प्रयोग में है। तो ये जो है, अब देखिए सवाल क्या है, ये इसके बराबर होने से दिखाएँ कि प्रत्येक अनुपात, जब इस तरह का शब्द रहेगा प्रत्येक अनुपात, तो आप समझ जाइएगा इसमें संयोजन प्रक्रिया करना पड़ेगा। अब कब करेंगे संयोजन प्रक्रिया, तो आप इसमें आइए, इसमें देखिए y है और x है, z नहीं है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे z है, यहाँ पे क्या है, z है, मतलब इस z को हमको संयोजन प्रक्रिया द्वारा इसको हटाना है। तो अभी अगर मान लीजिए इसमें अगर संयोजन प्रक्रिया करेंगे तो देखिए ये z रह ही जाएगा, ये जो z है अगर मान लीजिए जोड़ दीजिए तो ये तो z रह ही जाएगा ना। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे आप कीजिए, यहाँ पे दायां पक्ष में z के साथ क्या है, a है ना, तो एक काम कीजिए ऊपर भी a, अंश भी a और हर a से इसको गुना कर दीजिए, b माइनस सी, ये b z minus c y है। और इसमें देखिए क्या है, z के साथ क्या है, b है ना, तो ऊपर नीचे इसमें अंश और हर में b से गुना कर दीजिए। अब देखिए, अब इसको आप गुना कीजिए तो A B Z minus A C Y, ये गुना कीजिएगा A B minus A C, इसमें क्या हो जाएगा B C X minus A B Z, ये B C minus A B. अब हम लोग संयोजन प्रक्रिया करते हैं, तब यहाँ ये और का चिन्ह नहीं होगा, बराबर का चिन्ह होगा। तो यहाँ A B Z minus A C Y जोड़ B C X minus A B Z, नीचे भी हमारा जोड़ हो जाएगा। यही ना हमारा संयोजन प्रक्रिया है। यहाँ लिखिए संयोजन प्रक्रिया से। अब देखिए इसमें A B Z, A B Z cut गया, ये बराबर चिन्ह रहेगा, तो कोई कट रहा है, हाँ ये भी कट रहा है। अभी हो गया minus A C Y plus B C X, यहाँ minus A C plus B C, minus C को मान लीजिए A Y minus B X, नीचे हमारा माइनस सी को मान लीजिए A minus B, minus minus cut गया, सी सी कट जाएगा। तो हमारा देखिए प्रत्येक जो अनुपात है A Y minus B X A by A minus B, तो यही देखिए कहा है हमारा प्रत्येक का अनुपात ये होगा, मतलब इसका भी अनुपात ये होगा, इसका भी अनुपात ये होगा। तो अब हम इसमें प्रमाणित लिख देंगे। अब देखिए ये भी सवाल आपके किताब का है, ये सवाल सात का तीन नंबर है, पेज नंबर अंठावन अंठानवे में आप लोग देख लीजिएगा। अब देखिए ये सवाल में भी देखिए लिखा हुआ है प्रत्येक का अनुपात, जब ये शब्द जब रहेगा प्रत्येक का अनुपात तो आप समझ जाइएगा इसमें आपका संयोजन प्रक्रिया करना पड़ेगा। अब संयोजन प्रक्रिया कब करेंगे, तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे एक्स बता रहा है ना, एक्स के बराबर है, तो हम यहाँ पे काम करेंगे, एक्स को हम लोग रखेंगे और ये वाई को हम लोग हटाने हटाएंगे। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे y के साथ क्या है, a है ना, तो इसको ऊपर नीचे a से गुना कर देंगे। और यहाँ पे एक बात याद रखिएगा, जिधर का आप देखिएगा उसका विपरीत जो पक्ष है उसका आप देखिएगा। यहाँ पे y के साथ क्या है, b है ना, तो b से अंश और हर को गुना कर देंगे। आप देखिए इसको गुना कीजिए, A square X plus A B Y, ये ए स्क्वायर हो गया, ये बी स्क्वायर एक्स, ये ए बी वाई, ये बी स्क्वायर। अब देखिए जब संयोजन करेंगे तो ये ये हमारा कट जाएगा, तो यहाँ बराबर चिन्ह दीजिएगा, याद रखिएगा इसको हम दूसरा कलर से दे रहे हैं, ये और या या का चिन्ह है। देखिए हम बराबर चिन्ह को हम अलग कलर का पेन से लिखे हैं ताकि आपको याद रखे, ये सब या का चिन्ह है। जब भी आप संयोजन कीजिएगा तब आपको बराबर चिन्ह देना पड़ेगा। आप देखिए यहाँ हर को भी जोड़िए, अंश को भी जोड़िए, ये ये जो है ये चिन्ह हर जगह ये प्लस कर दीजिएगा संयोजन में। सीधे याद रखिएगा, सोचिएगा जी ये जो है यहाँ पे चलाया और यहाँ पे जोड़ चिन्ह हो जाएगा, अगर मान लीजिए आपको ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो। अब ये ये देखिए कट गया, कट गया। यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा संयोजन प्रक्रिया द्वारा।
अब देखिए यहाँ हो गया A square x B square x, नीचे देखिए A square plus B square. अब एक्स आप कॉमन लीजिएगा तो A square plus B square, ये भी देखिए A square plus B square, ये हमारा कट गया। तो ये कितना हुआ, एक्स हुआ। तो यही तो करना था ना, एक्स के बराबर आपको यहाँ पे दिखाएं बोले हैं, तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा क्या हो गया, प्रमाणित। इस सवाल में भी देखिए प्रत्येक का अनुपात one by A plus B plus C है, तो इसको भी हम लोग संयोजन प्रक्रिया करेंगे। तो हम वही सवाल को उतार दिए हैं। अब यहाँ बराबर चिन्ह देके संयोजन प्रक्रिया कर दे रहे हैं। तो देखिए ये x plus y plus z होगा, ये हो जाएगा x A y B plus z C, यहाँ लिख दीजिएगा संयोजन प्रक्रिया द्वारा। अब x plus y plus z जो है, अब नीचे देखिए जो x सब जो है उस सबको एक तरफ x A plus x B plus x C, y A y B plus y C, फिर z A plus z B plus z C, x plus y plus z, नीचे x common लीजिए a plus b plus c, इसमें y common लीजिए a plus b plus c, इसमें z common लीजिए a plus b plus c, x plus y plus z, नीचे a plus b plus c common लीजिएगा तो x plus y plus z हो जाएगा। ये ये कट गया तो हमारा ये क्या हो गया, एक बटा a plus b plus c. तो प्रत्येक का अनुपात ये निकल गया। तो ये दिखाएं बोले हैं तो प्रमाणित करण, तो देखिए प्रत्येक का अनुपात ये निकल गया तो ये प्रमाणित हुआ। देखिए ये सवाल देखिए, यदि x by y plus z बराबर y by z plus x बराबर z by x plus y हो तो प्रमाणित करना पड़ेगा। तो प्रत्येक अनुपात यहाँ पे भी देखिए प्रत्येक अनुपात का है का मान एक बटा दो या माइनस एक के समान होगा, ये आपको दिखाना है। तो एक काम करते हैं, सवाल को पहले उतारते हैं। X y plus J x by y plus z बराबर y by z plus x, ये z by x plus y.
अब एक काम करते हैं, यहाँ बराबर चिन्ह देते हैं और संयोजन का प्रक्रिया करते हैं। हर का जोड़ और अंश का जोड़, यहाँ आप लिख दीजिए संयोजन प्रक्रिया द्वारा। आप देखिए ये x plus y plus z, यहाँ देखिए two x plus two y plus two z, x plus y plus z, ये टू कॉमन लीजिए, x plus y plus z, ये कट गया वन, तो इसका मान हो गया हाफ। तो इसका मान जो एक बटा दो निकला, तो ये प्रत्येक अनुपात का मान एक बटा दो हुआ। अब आइए साथ में माइनस वन भी प्रमाणित करना पड़ेगा। तो अब एक काम करते हैं, हम ये दो को लेके संयोजन प्रक्रिया करेंगे। देखिए दो को लेके भी हम जो संयोजन प्रक्रिया करके जो मान आएगा वो आपका इस दोनों का अनुपात के साथ साथ इसका भी अनुपात हो जाएगा, क्योंकि सब तो बराबर है ना है। तो हम लोग फिर इसको हम सवाल को उतारते हैं, तो हम दो को लेंगे। अब x y plus z, y z plus x बराबर वाई बटा जेड प्लस एक्स। अब एक काम करते हैं, ये ये देखिए या का चिन्ह दिए हैं, जब तक संयोजन नहीं कर रहे तब तक क्या है। अब एक काम करते हैं, ऊपर भी माइनस लिए, नीचे भी हम माइनस से गुना किए। देखिए ऊपर भी माइनस से गुना किए, नीचे भी माइनस से गुना किए। अब यहाँ पे संयोजन प्रक्रिया, जब भी संयोजन प्रक्रिया है तब बराबर चिन्ह देंगे। तो देखिए ये y plus Z या प्लस ब्रैकेट में माइनस जेड प्लस एक्स, ये x plus यहाँ लिखेंगे संयोजन प्रक्रिया द्वारा। अब देखिए ये x minus Y हो गया और ये y plus Z. अब ये देखिए प्लस माइनस माइनस ही रहेगा, तो ये माइनस जेड माइनस एक्स हो जाएगा। तो ये देखिए जेड जेड हमारा कट गया। अब यहाँ पे x plus Y, यहाँ minus x plus y, x plus y, देखिए माइनस अगर कॉमन लेंगे तो सॉरी यहाँ माइनस है, तो एक्स माइनस वाई हो जाएगा, इसको काटेंगे तो ये हमारा माइनस वन हो गया, प्रमाणित।